प्रिय शिक्षार्थियों, NIOS के इस स्टूडियो में मैं डॉक्टर नीलेश कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। आज हम अध्याय 21 Alankarik Parichay पाठ का अध्ययन करेंगे। प्रस्तुत पाठ में अलंकार के, अलंकार शास्त्र के, अलंकार के वर्णन करने वाले कवियों के आचार्यों का परिचय दिया गया है। पूर्व में जैसा बतलाया गया है कि अलंकारों का उद्भव वेदों के समय से माना जाता है। वेदों में भी अलंकारों का वर्णन प्राप्त होता है। कालांतर में लौकिक संस्कृत में काव्यशास्त्र में आचार्य भरत मुनि ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में चार अलंकारों का वर्णन किया, उपमा, रूपक, दीपक, यमक। कालांतर में उन्हीं को आधार बना करके अन्य परवर्ती जो काव्यशास्त्र के आचार्य हुए, भामह, रुद्रट, वामन, दंडी आदि जो आचार्य हुए, उन सभी ने अपने ग्रंथों में अलंकारों का वर्णन किया गया है, अलंकारों का वर्णन किया है। अलंकारों की संख्या के विषय में भी मतभेद रहा है। जहाँ आचार्य भरत ने अपने नाट्यशास्त्र में, भरत मुनि ने चार अलंकारों का वर्णन किया, वही जाते जाते परवर्ती आचार्यों तक पहुँचते पहुँचते वह अलंकारों की संख्या 123 तक पहुँच जाती है। अलंकार है क्या, इस पर पहले हम बात करते हैं, और इन अलंकारों का वर्णन जो किए हैं उन्हें ही आलंकारिक कवि कहा गया है। तो अलंकरोति इति अलंकारः, जैसे सामान्य भाषा में अगर समझे तो जैसे कोई स्त्री अपने को सुसज्जित करने के लिए, सुंदर दिखने के लिए अलंकारों का प्रयोग करती है, अलंकारों को धारण करती है, आभूषण को धारण करती है, वैसे ही काव्य को सुंदर बनाने के लिए काव्य के अलंकार के रूप में उपमा, रूपक, अनुप्रास अलंकार, अर्थालंकार, अर्था, अर्थालंकार आदि अलंकारों का वर्णन किया जाता है। अनुप्रास आदि शब्दालंकार, उपमा आदि अर्थालंकारों का प्रयोग किया जाता है, जिससे काव्य को भी सुंदर बनाया जाए। यह तो अलंकार का सामान्य परिचय हुआ। आगे हम आलंकारिक जो कवि हैं, आचार्य हैं, उन आचार्यों का वर्णन करेंगे जिन्होंने अपने अपने ग्रंथों में अलंकारों के संबंध में विशद विवेचन किया है और उसको अपने काव्य में प्रमुख तत्व से रखा है। यद्यपि आ, आगे आने वाले जिन आचार्यों का हम वर्णन करेंगे उनके प्राणभूत तत्व के रूप में काव्य में प्रमुख तत्व कौन सा होना चाहिए, इसको लेकर के मतभेद अवश्य है, किंतु काव्य में अलंकार की स्थिति को सभी ने स्वीकार किया है कि काव्य में यदि अलंकार नहीं होगा तो काव्य की सुंदरता नहीं होगी। इसलिए सभी आचार्यों ने मुक्त कंठ से एक स्वर में अलंकारों के महत्व को समझते हुए अपने ग्रंथ में उसको स्थान दिए हैं। अब हम प्रथम आचार्य आनंदवर्धन के विषय में अध्ययन करेंगे। आचार्य आनंदवर्धन, जैसा कि कहा जाता है कि संस्कृत साहित्य में काव्य शास्त्र में ध्वनि को स्थापित करने में आचार्य आनंदवर्धन का महत्वपूर्ण स्थान है। यह कहा जाए तो यह अतिशयोक्ति होगी कि ध्वनि को जितना परिवर्धित रूप में, जितना पुष्ट रूप में इन्होंने प्रस्तुत किया, प्रायः शायद ही कोई अन्य आचार्य ने ऐसा किया हो। इसलिए इनको ध्वनि संप्रदाय का प्रवर्तक भी माना जाता है। इनके माता-पिता के नाम के संदर्भ में साहित्यिक उल्लेखों से प्राप्त होता है कि इनके पिता का नाम नोड़सुत है। नोड़सुत इनके पिता का नाम प्राप्त होता है। इनका समय नवम शताब्दी के मध्य से लेकर के नवम शताब्दी के उत्तरार्ध तक ही माना जाता है। इनका जन्म स्थान अन्य कवियों की भांति आचार्य आनंदवर्धन का जन्म स्थान भी कश्मीर क्षेत्र माना जाता है। इनका जन्म भी कश्मीर में हुआ है। अब इनके प्रमुख जो रचनाएं हैं उस पर हम लोग बात करेंगे। आचार्य आनंदवर्धन की बहुत सी रचनाएं प्राप्त होती हैं, जिसमें देवी शतक, विषम बाण लीला, अर्जुन चरित, तत्वालोक और ध्वन्यालोक आदि महत्वपूर्ण ग्रंथों की इन्होंने रचना की है। ध्वन्यालोक जो कि काव्य शास्त्र का प्रमुख ग्रंथ है, यह चार उद्योतों में विभक्त है। पूर्व में बताया गया, जैसे हमारी पाठ्यपुस्तक, हमारी पुस्तिका अध्यायों में विभक्त होती है, ऐसे ही आचार्यों ने अपने अपने ग्रंथों को विभाजन करने के लिए अलग-अलग नाम दिए हैं। इन्होंने अपने ग्रंथ धन ध्वन्यालोक को चार उद्योतों में विभक्त किया है, विभाजित किया है, जिसमें एक सौ उनतीस कारिकाएं हैं। आचार्य आनंदवर्धन का आनंदवर्धन, जिन्होंने ध्वनि संप्रदाय को स्थापित किए, अर्थात जिन्होंने ध्वनि को काव्य का मूल माना, काव्य का प्राणभूत तत्व माना, इसलिए उन्होंने काव्य के प्राणभूत तत्व के रूप में ध्वनि को स्वीकार करते हुए कहा है, काव्यस्यात्मा ध्वनि ही, काव्य की आत्मा ध्वनि है। अगले आचार्य के रूप में आचार्य अप्पय दीक्षित के विषय में हम अध्ययन करेंगे। आचार्य अप्पय दीक्षित औचित्य संप्रदाय को लेकर के इनका वर्णन होता है।
इनके पिता का नाम रंगराज दीक्षित था। इनके पितामह आचार्य दीक्षित थे। इनका समय सोलहवीं शताब्दी के मध्य से लेकर के सत्रहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। इनके जन्म स्थान के विषय में इनको दक्षिण भारत का निवासी और तमिलनाडु इनका मूल स्थान बताया गया है कि दक्षिण भारत में तमिलनाडु के रहने वाले थे, वहाँ के निवासी थे। आचार्य अप्पय दीक्षित न केवल काव्य शास्त्र के, अपितु इन्होंने सभी विषयों में, सभी विधाओं में इन्होंने शताधिक ग्रंथों की रचना की। इनके द्वारा सौ से अधिक ग्रंथों की रचना की गई। लगभग 104 ग्रंथ इनके प्राप्त होते हैं, ऐसा वर्णन प्राप्त होता है। इन्होंने वेद, वेदांत, मीमांसा, व्याकरण, काव्यशास्त्र एवं अलंकार विषयक ग्रंथों की रचना की गई है इनके द्वारा। इन ग्रंथों में अलंकार विषयक जो ग्रंथ हैं वो वृत्तिवार्तिक, चित्रमीमांसा और कुवलयानंद, यह इनके प्रमुख अलंकार विषयक ग्रंथ हैं। वृत्तिवार्तिक एक अलंकार ग्रंथ है जो दो परिच्छेदों में विभक्त है, अर्थात इन्होंने वृत्तिवार्तिक ग्रंथ को दो भागों में विभक्त किया है, दो परिच्छेदों में इन्होंने इसे विभक्त किया है। चित्तमीमांसा एक काव्यशास्त्रीय ग्रंथ है जिसमें बारह अलंकारों का वर्णन किया गया है। पंडित राज जगन्नाथ ने इन, इनका खंडन करते हुए चित्त मीमांसा खंडन नामक ग्रंथ लिखा है। इससे यह पता चलता है कि आचार्य अप्पय दीक्षित और पंडित राज जगन्नाथ यह समकालीन कवि रहे हैं और कवियों में जैसे हर बड़े व्यक्ति के बीच में आपस में अंतर्विरोध होता है, वैसे ही हमारे काव्य आचार्यों के बीच में भी सिद्धांत को लेकर के व्यक्तिगत मतभेद नहीं होते थे, अपितु सिद्धांत और विचारों को लेकर के मतभेद होते थे। यही मतभेद रहा है कि उन्होंने आचार्य पंडित राज जगन्नाथ ने इनके ग्रंथ काव्यशास्त्रीय ग्रंथ चित्र मीमांसा का खंडन करते हुए उसके ऊपर उन्होंने एक ग्रंथ लिखा जिसका नाम था चित्त मीमांसा खंडन। यह पंडित राज जगन्नाथ ने लिखा है और वो भी किस लिए? आचार्य अप्पय दीक्षित की रचना चित्त मीमांसा का खंडन करने के लिए। कुवलयानंद में अप्पय दीक्षित ने 123 अलंकारों का वर्णन किया है, जिसमें जयदेव के, जयदेव की एक रचना है चंद्रालोक, जिसमें उन्होंने जयदेव के चंद्रालोक से 100 अलंकारों को लिया है। अर्थात इन्होंने 123 अलंकारों में 100 अलंकारों को इन्होंने जयदेव, आचार्य जयदेव के ग्रंथ चंद्रालोक से 100 अलंकारों को लिया है और इन्होंने 23 स्वयं स्वयं के तेईस अलंकारों का वर्णन किया है। अर्थात तेईस अलंकारों का वर्णन इन्होंने स्वयं किया है, बाकी सौ अलंकारों का वर्णन इन्होंने आचार्य जयदेव के चंद्रालोक नामक ग्रंथ से लिया है। अगले आचार्य के रूप में आचार्य मम्मट के विषय में हम अध्ययन करेंगे। आचार्य मम्मट ध्वनि संप्रदाय के सबसे महत्वपूर्ण प्रतिष्ठित आचार्य माने जाते हैं। इनकी उपाधि वाग्देवता अवतार ध्वनि प्रस्थापन परमाचार्य आचार्य मम्मट की उपाधि है। इनके विषय में कहा जाता है कि काव्य का जितना सटीक, जितना सरलतम वर्णन इन्होंने किया है, वह परवर्ती यदि आचार्य विश्वनाथ को छोड़ दिया जाए तो परंपरा से आते हुए आचार्य भरत मुनि से लेकर के आचार्य मम्मट ने अपने पूर्ववर्ती सभी आचार्यों के काव्य शास्त्रीय ग्रंथों का, उनके लक्षणों का, काव्य के अंग और उपांगों का गहन अध्ययन करके अपने ग्रंथ में उसका वर्णन किया है। जहाँ अनेक आचार्यों ने अपने ग्रंथ में कई श्लोकों में काव्य के लक्षण, उसके प्रयोजन, उसके प्राणभूत तत्व के विषय में विस्तृत वर्णन किया है, वहीं पे आचार्य मम्मट ने अपने ग्रंथ में मात्र एक से दो श्लोकों में एक एक पंक्ति में उन्होंने काव्य का सुंदर वर्णन किया है। आचार्य मम्मट के पिता का नाम जयट है। इनके दो भाई हैं जिनका नाम कैयट और उब्बट प्राप्त होता है। इनका समय ग्यारहवीं शताब्दी का पूर्वार्ध माना जाता है। आचार्य मम्मट भी कश्मीर के निवासी थे। इनके विषय में कहा जाता है कि यह इन्होंने काशी से आकर के भी शिक्षा ग्रहण की है संभवतया, इसलिए वहाँ से अध्ययन करने के बाद यह कश्मीर लौट के गए हैं। हम उनकी रचनाओं के विषय में बात करते हैं। आचार्य मम्मट का जो प्रमुख ग्रंथ है वह काव्य प्रकाश है। जो काव्य को प्रकाशित कर दे ऐसा ग्रंथ काव्य प्रकाश है। काव्य प्रकाश काव्य शास्त्र का प्रमुख एवं प्रामाणिक ग्रंथ है जो दस उल्लासों में विभक्त है, जिसमें काव्य के सभी अंगों का वर्णन किया गया है। इस ग्रंथ के तीन भाग हैं। आचार्य मम्मट ने अपने इस ग्रंथ काव्य प्रकाश को दस भागों में विभाजित किया, दस उल्लासों में विभाजित किया और उसको भी उन्होंने तीन भागों में वर्णन किया है। इस ग्रंथ के तीन भाग हैं, कारिका भाग, वृत्ति भाग और उदाहरण भाग। कारिका और वृत्ति इनकी स्वयं की रचना है, जबकि उदाहरण के रूप में अर्थात अपने काव्य के लक्षणों को पुष्ट करने के लिए उदाहरण के रूप में इन्होंने अन्य ग्रंथों से भी उदाहरणों का सहारा लिया है। उनके इस ग्रंथ में काव्य प्रकाश में 142 कारिकाएं प्राप्त होती हैं। इस ग्रंथ की महत्ता इतनी है कि भगवत गीता के बाद सबसे ज़्यादा टीका इसी ग्रंथ पर लिखी गई, अर्थात विश्व साहित्य में सबसे ज़्यादा अगर किसी ग्रंथ पर टीका लिखी गई है तो वह भगवत गीता पर लिखी गई है। और भारत में यदि भगवत गीता के बाद किसी पर सबसे ज़्यादा टीका टिप्पणी टीका लिखी गई है तो वह आचार्य मम्मट के काव्य प्रकाश पर लिखी गई है। सबसे प्रथम जो काव्य प्रकाश की टीका और प्राचीन टीका प्राप्त होती है, वह आचार्य माणिक्य चंद्र की संकेत टीका है, जो काव्य प्रकाश का प्रथम टीका माना जाता है। आचार्य मम्मट का जो प्रमुख सिद्धांत है, वह ध्वनिवादी आचार्य हैं और उन्होंने ध्वनि संप्रदाय को स्थापित किया। आचार्य आनंदवर्धन ने जिस ध्वनि संप्रदाय को आगे बढ़ाया, उसको आचार्य मम्मट ने, आचार्य अभिनव गुप्त ने, इन लोगों ने उसको स्थापित किया। तो ध्वनिवादी आचार्य रहे हैं आचार्य मम्मट और ध्वनि संप्रदाय को स्थापित करने में उनका महत्वपूर्ण योगदान रहा है। उन्होंने, जैसा कि पूर्व में कहा है कि पूर्ववर्ती समस्त आचार्यों, सभी आचार्यों के ग्रंथों का अध्ययन करके उन्होंने काव्य का सबसे सरल एवं स्पष्ट लक्षण प्रस्तुत किया। किसी ने शब्द को माना, किसी ने अर्थ को माना, किसी ने गुण को माना, तो किसी ने अलंकार को माना, तो किसी ने दोषों को नहीं माना। अर्थात प्रत्येक आचार्यों ने कुछ न कुछ भाग काव्य के कुछ न कुछ भागों को छोड़ दिया था। लेकिन आचार्य मम्मट ने उन सभी के सारभूत तत्व को उसको समझ करके अपने ग्रंथ में उन्होंने काव्य का सबसे सरल एवं स्पष्ट लक्षण प्रस्तुत किया, जो है तददोषौ शब्दार्थौ सगुणावनलंकृति पुनः क्वापि। अर्थात वह काव्य कैसा होना चाहिए, शब्दार्थौ अर्थात वह काव्य कैसा होना चाहिए, अदोषौ दोष से रहित। यहाँ इन्होंने दोष का वर्णन कर दिया कि वह काव्य कैसा होना चाहिए, दोषौ तत् अदोषौ दोष से रहित, सगुणौ गुण सहित, अनलंकृति कहीं कहीं अलंकार न होने पर भी शब्द और अर्थ से युक्त काव्य होता है। उन्होंने अपने इस काव्य लक्षण में अपने से पूर्ववर्ती सभी आचार्यों के काव्य के लक्षणों को इसमें समाहित करने का प्रयास किया। आचार्य मम्मट ने अपने ग्रंथ काव्य प्रकाश के नवे एवं दसम उल्लास में अड़सठ अलंकारों का प्रयोग किया है, जिसमें सात शब्दालंकार और इकसठ अर्थालंकार हैं। अगले आचार्य के रूप में हम आचार्य भोजराज का वर्णन करेंगे, भोजराज के विषय में पढ़ेंगे। यह प्रथम आचार्य है जो राजा भी रहे हैं। इतिहास में राजा भोज के नाम से इनकी प्रसिद्धि रही है। इनके पिता परमारवंशी राजा सिंधुल हैं, ऐसा ऐतिहासिक साक्ष्य के रूप में प्राप्त होता है कि इनके पिता का नाम सिंधुल था। इनका समय ग्यारहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है, अर्थात 1018 से लेकर के एक हज़ार पैंसठ ईस्वी के मध्य इनका स्थान, इनका समय माना जाता है। इनका जन्म स्थान मालवा के निवासी माने जाते हैं, मालव क्षेत्र के निवासी माने जाते हैं। इनके रचनाओं के विषय में वर्णन प्राप्त होता है कि इन्होंने चौरासी से अधिक पुस्तकों की रचना की है, अर्थात महाराज भोज की चौरासी पुस्तकों के होने का उल्लेख प्राप्त होता है। यद्यपि संपूर्ण रचनाएँ उनकी अभी भी उपलब्ध नहीं है, किंतु कुछ ग्रंथों में चौरासी पुस्तकों के उल्लेख होने का वर्णन मिलता है। अलंकार शास्त्र के क्षेत्र में महाराज भोज ने, आचार्य भोज ने, आचार्य भोज की दो रचनाएँ प्राप्त होती है, सरस्वती कंठाभरण और श्रृंगार प्रकाश। यह दोनों महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं जो काव्य शास्त्र का। तीसरा ग्रंथ इनका चंपू रामायण प्राप्त होता है। सरस्वती कंठाभरण में पाँच परिच्छेद है। यह काव्यशास्त्र का एक समन्वयात्मक ग्रंथ है, अर्थात अन्य ग्रंथों के साथ उसको समन्वय स्थापित करके इसमें सभी आचार्यों के मतों का समन्वय किया गया है और एक निर्णय पे पहुँचने का प्रयास किया गया है, सार्वभौम निर्णय पे पहुँचने का प्रयास किया गया है, उनके मतों को इसमें दिखलाने का प्रयास किया गया है। इसमें, इस ग्रंथ में, सरस्वती कंठाभरण ग्रंथ में आचार्य भोज ने बहत्तर अलंकारों को तीन भागों में विभाजित किया है। ये प्रथम आचार्य थे जिन्होंने अलंकारों को व्यवस्थित तीन भागों में विभाजित किया, जिसमें उन्होंने चौबीस शब्दालंकार, चौबीस अर्थालंकार और चौबीस उभयालंकार के रूप में इन्होंने उसका विभाजन किया। आचार्य भोज का जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है, काव्यशास्त्र का जो रसपरक ग्रंथ है, रस पे जो उन्होंने काम किया वह है श्रृंगार प्रकाश। इसको काव्यशास्त्र का सबसे विस्तृत ग्रंथ कहा जाता है। इन्होंने अपने इस ग्रंथ को 36 प्रकाशों में विभक्त किया है। पुनः बता देते हैं, प्रकाशों से तात्पर्य है जैसे लोग अध्यायों में विभाजित करते हैं, इन्होंने अपने इस ग्रंथ को प्रकाश नाम से विभाजित किया है। तो इनका संपूर्ण ग्रंथ श्रृंगार प्रकाश 36 प्रकाशों में विभक्त है। इसमें भोज ने रस का विशद विवेचन किया है। रस के संदर्भ में प्रायः सभी आचार्यों ने काव्य के महत्वपूर्ण तत्व के रूप में रस को स्वीकार किया है। आत्म तत्व के रूप में सबसे पहले आचार्य भरत मुनि ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में रस को काव्य की आत्मा माना है। रस क्या है? जो आनंद प्रदान करे, जो आनंदित प्रदान करे, वह रस होता है। अनुभव के द्वारा जो आनंद की प्राप्ति होती है, काव्य को पढ़कर सुनकर जो हमें आनंद की अनुभूति होती है, वही रस है। उसी को आधार बना करके आचार्य भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में वर्णित रस का, रस को आधार बना करके आचार्य भोज ने रस का विशद विवेचन किया और अपने इस ग्रंथ श्रृंगार प्रकाश को 36 प्रकाशों में विभक्त किया और इन्होंने श्रृंगार को सभी रसों का मूल माना। मूल रूप से श्रृंगारों की संख्या आचार्य भरत मुनि ने आठ बतलाया, बाद में मम्मट और विश्वनाथ ने नवम रस को भी माना, शांत रस को जिसने, जिसमें मम्मट ने निर्वेद और आचार्य विश्वनाथ ने उसका स्थायी भाव शम माना। उन्होंने नौ रसों को माना है। तो आचार्य भोज ने सभी रसों के मूल अर्थात सबसे प्रमुख जो तत्व है, अर्थात यदि श्रृंगार न रहे तो अन्य रस भी नहीं रहेंगे, इसलिए उन्होंने श्रृंगार को सभी रसों का मूल माना है। अगले आचार्य आचार्य विश्वनाथ के विषय में हम अध्ययन करेंगे। आचार्य विश्वनाथ ऐसे कवि हैं जिन्होंने अपने पूर्ववर्ती सभी कवियों का अध्ययन किया और उसको अपने ग्रंथ में महत्वपूर्ण स्थान दिया। जहां आचार्य भरत मुनि ने अपने ग्रंथ नाट्यशास्त्र में केवल नाट्य से संबंधित अंगों और उपांगों का वर्णन किया और अंग रूप में सामान्य रूप से उन्होंने काव्य शास्त्र का वर्णन किया था, उसी स्थान पर आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ में नाट्य और काव्य दोनों को अपने ग्रंथ में महत्वपूर्ण स्थान दिया। आचार्य विश्वनाथ के पिता का नाम चंद्रशेखर प्राप्त होता है। इनके पितामह नारायण दास और इनके पितामह के भ्राता का नाम चंडीदास प्राप्त होता है। आचार्य विश्वनाथ का समय चतुर्थ शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है, लगभग 1300 ईस्वी से लेकर के तेरह सौ पचासी ईस्वी के मध्य माना जाता है। इनके निवास स्थान के विषय में, इनका निवास स्थान उड़िया माना जाता है, उड़ीसा क्षेत्र के निवासी माने जाते हैं। आचार्य विश्वनाथ ने केवल काव्य शास्त्र के अतिरिक्त अन्य ग्रंथों की भी, अन्य काव्यों, महाकाव्यों की भी रचना उन्होंने की। वह न केवल काव्य शास्त्र के आचार्य थे, अपितु एक प्रखर कवि भी रहे और उन्होंने न केवल काव्य के ग्रंथों का वर्णन किया, अपितु उन्होंने अनेकों महाकाव्यों का भी वर्णन रचना किया है। आचार्य विश्वनाथ द्वारा निम्न काव्यशास्त्रीय ग्रंथों का रचना किया गया, जिसमें प्रमुख है साहित्य दर्पण, काव्य प्रकाश दर्पण, राघव विलास महाकाव्य, कुवलयाश्वचरित महाकाव्य, प्रभावती परिणयम, चंद्रकला, प्रशस्ति रत्नावली और नरसिंह विजय आदि महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं प्राप्त होती हैं। इनके पिता चंद्रशेखर की कृतियां भी प्राप्त होती हैं, जो पुष्पमाला और भाषार्णव के नाम से भी प्राप्त होती है। आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ में स्थान स्थान पे अपने पिता के द्वारा लिखी गई पुस्तक में उद्धृत जो श्लोक है उसका भी वो वर्णन करते आए हैं, ऐसा वर्णन भी प्राप्त होता है। इनके पिता जो चंडीदास हैं, उनकी रचना दीपिका टीका उन्होंने लिखा, जो उन्होंने काव्य प्रकाश पर उन्होंने टीका लिखी थी। साहित्य दर्पण के विषय में बात करते हैं। आचार्य विश्वनाथ का सबसे अमर कृति मानी जाती है, सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ माना जाता है, जिसमें इन्होंने काव्य के सभी तत्वों का, पूर्व में भी बतलाया गया कि आचार्य विश्वनाथ ने काव्य के सभी तत्वों, अर्थात काव्यशास्त्र और नाट्यशास्त्र, काव्य के अंतर्गत काव्य के लक्षण, प्रयोजन, उसके रस, गुण, अलंकार, दोष आदि का वर्णन किए हैं। तो नाट्य के अंतर्गत नाटक किसे कहते हैं, नाट्य महाकाव्य, उनके जो अंगभूत है उनका वर्णन, पूर्वरंग आदि का वर्णन, सारे विषयों पर उन्होंने विशद वर्णन किया है। इसीलिए उनके ग्रंथ का नाम है साहित्य दर्पण। जैसे दर्पण में हर चीज स्पष्ट दिखाई पड़ता है, इसलिए उन्होंने इनका ग्रंथ ऐसा है साहित्य, जिसमें काव्य के सर्वांग रूप दिखलाई पड़ते हैं। काव्य के सभी अंगों का, न केवल काव्य अपितु नाट्य के संपूर्ण अंगों का वर्णन प्राप्त होता है। साहित्य दर्पण दस परिच्छेदों में विभक्त है। इसमें इसमें इन्होंने आचार्य विश्वनाथ ने अपने ग्रंथ में सात शब्दालंकार और पचहत्तर अर्थालंकारों का वर्णन किया है। आचार्य विश्वनाथ की परवर्ती कवियों ने अनेक उपाधियां उन्हें प्रदान की है, जैसे ध्वनि प्रस्थापन परमाचार्य, अर्थात इन्होंने ध्वनि की स्थापना की, ध्वनिवादी आचार्य रहे। यद्यपि इनका मम्मट आदि से कुछ तथ्यों पर विवाद रहा है, काव्य के प्राणभूत तत्वों उसके विशेषण भाग पे विवाद रहा है, फिर भी ये भी ध्वनिवादी आचार्य रहे हैं। अष्टादश वार विलासिनी भुजंग, यह इनका विशेषण है, इनकी उपाधि रही है। सांध्य विग्रहिक इनकी उपाधि रही है और हम महापात्र महापात्र ब्राह्मण रहे हैं, इसलिए इनको महापात्र आदि की उपाधि भी प्रदान की गई है। आचार्य विश्वनाथ का जो प्रमुख सिद्धांत है वह है वाक्यम रसात्मकम काव्यम। वह किसको काव्य मानते हैं, किस प्रकार के ग्रंथ को काव्य मानते हैं? जो रसात्मक हो, अर्थात इन्होंने भी रस को काव्य का मूल तत्व माना है। यदि हम काव्य को पढ़ें और उससे हमको रसानुभूति न हो तो फिर वह काव्य काव्य नहीं होता है। इसलिए रसानुभूति काव्य का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। इसलिए उन्होंने अपने, उनका जो प्रमुख सिद्धांत है वह है वाक्यम रसात्मकम काव्यम। अगले आचार्य के रूप में हम पंडित राज जगन्नाथ के विषय में चर्चा करेंगे। आचार्य पंडित राज जगन्नाथ, उनकी माता का नाम लक्ष्मी एवं पिता का नाम पेरू भट्ट प्राप्त होता है। ये तैलंग ब्राह्मण थे, अर्थात इनका जन्म दक्षिण भारत में हुआ था, किंतु इनके पूर्वज जो हैं वो दक्षिण भारत के रहने वाले थे। इनका समय सत्रहवीं शताब्दी का माना जाता है, अर्थात सत्रहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध से लेकर सत्रहवीं शताब्दी के मध्य तक। यह औरंगजेब के समकालीन रहे हैं संभवतया, ऐसा माना जाता है।
इनका निवास स्थान, इनका, इनके पूर्वज जो थे वह आंध्र प्रदेश में रहने वाले थे। बाद में ये वाराणसी चले आए, इनके पूर्वज आके वाराणसी आ गए, इसलिए आचार्य जगन्नाथ का जन्म वाराणसी में ही हुआ। उनकी शिक्षा दीक्षा भी वाराणसी में ही हुई, किंतु इनकी जो कर्म भूमि रही वह इन्होंने दिल्ली और जयपुर, इन्होंने अपनी युवावस्था दिल्ली और जयपुर में ही व्यतीत किया। इनके विषय में किंवदंती है कि दिल्ली जब ये आए थे तो दिल्ली ये औरंगजेब के पुत्र दारा शिकोह को इन्होंने संस्कृत की शिक्षा दी थी, इसलिए यह दिल्ली निवास किए और ज़्यादातर समय इन्होंने दिल्ली और जयपुर में ही निवास किया। आचार्य पंडित जगन्नाथ यह भी ध्वनिवादी आचार्य और रस को प्राणभूत तत्व को रूप में मानते थे। इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं आचार्य जगन्नाथ की, इन्होंने भी अनेक ग्रंथों की रचना की, जिसमें इनकी प्रमुख रचनाएं हैं अमृत लहरी, लक्ष्मी लहरी, गंगा लहरी, जगदाभरण, प्राणाभरण, आसफ विलास, भामिनी विलास, चित्त मीमांसा खंडन, मनोरमा कूचमर्दन और रस गंगाधर। यह इनकी प्रमुख रचनाएं हैं और प्रत्येक रचनाएं अपने में अद्भुत है, लय की दृष्टि से, छंद की दृष्टि से। केवल इन्होंने काव्य शास्त्र का ही, काव्य पे ही संबंधित ही रचनाएं नहीं की, अपितु इन्होंने बहुत से मनोरम साहित्य की भी रचना की। उसमें चाहे आसफ विलास हो, भामिनी विलास हो, चाहे प्राणाभरण हो, जगदाभरण हो, इसमें इन्होंने गंगा लहरी में इन्होंने माता गंगा की स्तुति करते हुए जो श्लोक लिखे हैं, कितने सुंदर छंदों में इन्होंने वर्णन किया है। इनकी इतनी रचनाएं प्राप्त होती हैं। काव्य शास्त्र में जो इनका प्रमुख रचना है वह रसगंगाधर प्राप्त होता है, जो काव्य शास्त्र का पांडित्यपूर्ण ग्रंथ माना जाता है। इन्होंने अपने काव्य में रस को महत्वपूर्ण माना है, इसलिए इन्होंने पाठ का, अपने ग्रंथ का नामकरण भी रसगंगाधर किया है। इन्होंने अपने इस ग्रंथ में ग्रंथ का वर्णन नव्य न्याय शैली में किया है। न्याय की शैली में इन्होंने अपने इस ग्रंथ का वर्णन किया है। प्रस्तुत ग्रंथ, इनका यह ग्रंथ दो आननों में विभक्त है, जिसमें प्राचीन आचार्यों आनंदवर्धन, मम्मट, विश्वनाथ आदि के तर्कों का खंडन भी किया गया है। पूर्व में ही मैंने बतलाया कि आचार्यों में वैचारिक सिद्धांतों को लेकर के कुछ न कुछ विरोध रहा है, जिसको उन्होंने अपने ग्रंथों के माध्यम से प्रदर्शित भी किया है। इन्होंने अपने ग्रंथ में सत्तर अलंकारों का वर्णन किया है। इनका जो प्रमुख सिद्धांत है आचार्य जगन्नाथ का कि रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, कि किस प्रकार का काव्य होना चाहिए? तो कह रहे हैं जो रमणीय अर्थ को, जो सुंदर अर्थ को, आनंदित करने वाले अर्थ को प्रतिपादित करे, ऐसे शब्द को उन्होंने काव्य कहा है। इन्होंने अर्थ को शब्दार्थ नहीं कहा है, इन्होंने केवल शब्द को काव्य माना है। इनका विचार है कि शब्द में अर्थ स्वतः विद्यमान रहता है। तो रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम, रमणीय अर्थ को प्रतिपादित करने वाले शब्द को काव्य कहते हैं। धन्यवाद।